नमस्कार सारे मित्रों को। आज हम मिट्टी तैयार करेंगे वेजिटेबल प्लांट के लिए। ये देखिए बहुत सारे प्लांट मैंने लेके रखा है। तो इन पौध इन जो पौधे हैं, ये जो सब्जियां हैं, और हमने पहले इससे पहले वीडियो में फ्लावर के लिए मिट्टी तैयार किया था, उसमें जो भी खाद की आवश्यकता थी उसको तीन स्टेज में दिया था। जो वीडियो मैं बना रहा हूँ इसमें कुछ वेजिटेबल प्लांट है। आपके पास भी थोड़ा बहुत जगह है तो आप बिल्कुल वेजिटेबल ग्रो कर सकते हैं। इसमें दो दो चार चार पॉट में अगर आप लगा देते हैं तो आपके ऑर्गेनिक सब्जियां है वो आपको खाने को मिल जाएगा। बाज़ार से जो हम लाते हैं आप जानते ही है, उसमें केमिकल के माध्यम से ही सारे ग्रो किया जाता है। तो आप छोटे छोटे थोड़ा थोड़ा करके लगाएंगे तो कुछ तो आपको मिलेगा ऑर्गेनिक जो सब्जी है जो हमारे सेहत के लिए अच्छा है वो मिल जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे कुछ पौधे को लिया है। ये मैंने लौकी लिया है, ये दो तीन लौकी के हैं, ये आप मिर्ची के हैं, ये शिमला मिर्ची के हैं, ये है कद्दू के, कुमड़ा जिसे कहते हैं, ये भी मिर्ची है। यहाँ पे भी शिमला मिर्ची लिया है, ये मैंने जुकीनी का लिया है, कुछ टमाटर लिया है दो प्लांट, और ये कद्दू के दो लिया है, दो जुकीनी दो कद्दू और लौकी मिर्ची। इतना हम आज रिपोर्ट करेंगे। इसके लिए हम सॉइल तैयार करेंगे, इसमें फर्टिलाइज़र देंगे जो अभी आवश्यकता है। देखिए कोई भी पौधा है उसको सत्रह तरह के न्यूट्रिशंस की आवश्यकता होती है, जो पहले प्राथमिक, द्वितीय, तृतीय में रहता है। प्राथमिक में एनपीके जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम की मात्रा रहती है। द्वितीयक में मैग्नीशियम, सल्फर आदि रहता है। तृतीयक न्यूट्रिशन जो हमारे जिंक, कॉपर, ये जो आवश्यकता होती है वो हमारे पौधे को देना पड़ता है, जिससे उसकी ग्रोथ जो है बहुत अच्छा होती है। देखिए कभी भी हम पॉट तैयार करें या मिट्टी तैयार करते हैं तो हमारे मिट्टी तैयार करने से उसमें जो फर्टिलाइज़र हम देंगे पड़ता है। पहले जब हम पौधे को रिपोर्ट करते हैं तो उसमें फर्टिलाइज़र अलग देना पड़ता है। उसके बाद आप एक महीने के बाद फर्टिलाइज़र दीजिए उसकी ग्रोथ के लिए। जब वो स्थिर हो जाता है तो उसके आगे के ग्रोथ के लिए सेकेंडरी फर्टिलाइज़र देना पड़ता है। और उसके बाद आप चाहे तो पंद्रह दिन के बाद या एक महीने के बाद आप फर्टिलाइज़र देते रह, रह सकते हैं। लेकिन पौधे को हमेशा अभी जो मौसम है इसमें छोटे छोटे फ्लाई या मिलीबग ये सब इफेक्ट्स वगैरह दिखाई देता है, तो उसके लिए आप हफ्ते में या दस दिन पंद्रह दिन के बाद कोई भी आपके ऑर्गेनिक अगर आपको मिल जाता है पेस्टिसाइड तो उससे ज़रूर स्प्रे करते रहिएगा। उससे जो पत्तियां है पत्तियां को नुकसान पहुंचाता है, फ्लावर को नुकसान पहुंचाता है, फ्रूट को नुकसान पहुंचाता है, तो उससे बचा होगा। तो बिल्कुल आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि आपको कोई भी इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करते रहना है दस दिन पंद्रह दिन के बाद। और जब भी आपको ऐसा लगे कि दिख जाता है, जैसे मिलीबग वगैरह तुरंत दिख जाता है, थ्रिप्स वगैरह दिख जाता है, तो उसमें आप उसी समय कर सकते हैं। तो बीच बीच में आप बिल्कुल इसकी स्प्रे करते रहिएगा। ये कई तरह से आप बना सकते हैं, नीम ऑयल से भी कर सकते हैं। नीम ऑयल, खाली नीम ऑयल से इफेक्टिव उतना ज़्यादा नहीं होता है, तो नीम ऑयल के साथ आप कोई भी लिक्विड डिटर्जेंट यूज़ कर सकते हैं, सोडा का यूज़ कर सकते हैं। तो कई चीज़ें हैं जिसकी यूज़ करते हुए आप इसको इंसेक्टिसाइड के रूप में आप यूज़ कर सकते हैं, तो उसमें जो कीड़े मकोड़े हैं, इंसेक्ट है, वो उससे दूर रहेगा। तो चलिए हम इसकी तैयारी करते हैं। हमें वेल्डन मिट्टी किस तरह से बनाना है। देखिए, जब भी ग्रो बैग भरते हैं तो उसकी जो मिट्टी है वो उपजाऊ होना चाहिए। दूसरी बात, वो वेल्डन होना चाहिए ताकि उसमें पानी रुके नहीं। हमारे जो पौधे ख़राब होते हैं, सबसे ज़्यादा ख़राब होती है ओवर वाटरिंग की वजह से। कई बार बड़े पॉट में हम पानी देते हैं और पानी उसके नीचे भरा हुआ रहता है, वो पास नहीं हो पाता है, तो उसकी वजह से हम समझ नहीं पाते हैं कि इसमें पहले से पानी रुका हुआ है। और जब हम ओवर वाटरिंग कर देते हैं तो हमारा पौधा जो है इसकी जड़ें जो गलने लगती है। तो हमें जब भी मिट्टी तैयार करना है, जब भी पॉट तैयार करना है, तो हमें वो पॉट जो है वो वेल होना चाहिए ताकि उसमें पानी नहीं रुके। ये चीज़ आपको करना है। साथ में उसमें जो हम फर्टिलाइज़र दे देंगे वो पौधे के पूरी पोषक तत्व उसमें मिलना चाहिए, सारे न्यूट्रिशन पौधे को मिले। तो इस तरह से हम उसकी तैयारी करेंगे। तो देखिए मैंने क्या लिया है, इसमें मैं ग्रो बैग तैयार कर रहा हूँ। ये छोटे छोटे ग्रो बैग है, इसमें एक एक पॉट पॉट में एक एक पौधा लगाऊंगा। तो इसमें मैंने क्या क्या लिया देखिए पॉट को। ये ग्रो बैग मेरे पास है, बारह बाई बारह इंच का ग्रो बैग है। उसके लिए हमें चाहिए, पहले चाहिए हमें मिट्टी। तो देखिए ये मिट्टी रखा हुआ है मेरे पास। इस मिट्टी को मैंने तीन दिन तक सुखाया, इसको सुखाने के बाद इसमें भर के रख दिया है। आप कभी भी कोई भी मिट्टी हो, आप गमले में से निकालते हैं या ज़मीन से लाते हैं, ज़मीन से लाया हुआ मिट्टी अच्छा रहता है, जो गार्डन से या खेत से आप लाते हैं। लाने के बाद उसको एक आध दिन ज़रूर सुखाइए और आपके गार्डन के जो मिट्टी जो है, जो आप गमले से निकालते हैं, उसको बिल्कुल धूप में सुखाइए। दो तीन दिन सुखाने के बाद और इसको रख दीजिए किसी भी पॉट में, किसी भी बैग में भर के आप इसको रख दीजिए, लेकिन तीन दिन ज़रूर सुखाइएगा। तीन दिन सुखाने के बाद उसमें क्या है, जो भी कीड़े मकोड़े रहता है, फंगस वगैरह रहता है, बैक्टीरिया रहता है, तो वो दूर हो जाता है। और जब भी आप धूप में सुखाएं तो बीच बीच में इसको हिलाते रहिएगा, क्योंकि बहुत सारे कीड़े जो है नीचे रह जाता है छाए में और वो जाता नहीं है, तो इसलिए मिट्टी को हमेशा उलट पलट करते रहिएगा। मैं यहाँ पे मिट्टी ले रहा हूँ फिफ्टी परसेंट। देखिए मिट्टी हमेशा ज़्यादा लेना चाहिए। मिट्टी अगर आपने कम कर दिया और दूसरे चीज़ों से भर दिया तो उसकी पौधे की ग्रोथ अच्छी नहीं होती, ये मैंने देखा है इसको। तो मैंने पचास परसेंट ये गार्डन सॉइल लिया है। इसमें मैं इसको भरने के लिए, ग्रो बैग को भरने के लिए मैंने कुछ लीफ लिया है। ये मैंने कलेक्ट किया है ग्राउंड से। जहाँ भी आसपास आपके ग्राउंड होगा वहाँ पे ये जो झाड़ू वगैरह लगा के वो एक जगह इकट्ठा करके रखते हैं, तो आप भी आप ले सकते हैं। अभी पतझड़ का मौसम है तो आपको लीफ जो है अच्छा ट्री लीव्स बहुत मिल जाएगा आपको। आपको उसको कलेक्ट करके रहिए। इसके बाद पतझड़ के बाद छः महीने तक आपको लीफ नहीं मिल पाएगा, तो आप इसको कलेक्ट करके रखिए। मैंने बोरा भर भर के कुछ ला के रख दिया है। इसमें मैं किसी तरह से किचन वेस्ट का इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ। किचन वेस्ट जो है वो गीला रहता है और उसमें फंगस बहुत जल्दी तैयार हो जाता है, चाहे आप कितने ही नीम की खली डाल दें, लेकिन उसमें फंगस लगता ही है। इसलिए अगर किचन वेस्ट का आप यूज़ करते हैं, देखिए वो किचन वेस्ट मेरा रखा हुआ है बैग पन्नी में भर के, लेकिन मैं उसको सुखाने के बाद यूज़ करता हूँ, उसको गीला यूज़ नहीं करता हूँ। हाँ, कभी कभार अगर उसकी लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाते हैं तो उसमें यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही छान के करना पड़ता है। तो फिलिंग के लिए मैंने लीफ ले लिया है। यहाँ मैं ले रहा हूँ कोकोपीट। देखिए उसमें जो आप वेजिटेबल लगाते हैं उसके उसमें कोकोपीट बहुत अच्छा काम करता है। ये बेल्ड्रन भी रहता है, इसमें कुछ खनिज पदार्थ भी है, कुछ मात्रा में पाया जाता है। पानी को रोक के भी रखता है और साथ में बेल्ड्रन भी रहता है, इसमें मॉइस्चराइजर बना रहता है। तो आप इसमें आप 10 से 20 परसेंट आप ले सकते हैं। यहाँ लिया है मैंने वर्मी कंपोस्ट, जो मैं घर पे तैयार करता हूँ, मेरे पास तैयार होता है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मैं घर पे ही वर्मी कंपोस्ट तैयार करता हूँ और गोबर लाके, क्योंकि गोबर लाने के बाद आपको दो से तीन महीने के, देखिए अर्थवर्म आपको दिख रहा होगा, ये सारे अर्थवर्म इसमें पड़े हुए हैं, ये ऊपर, ये इसको बीच बीच में फीडिंग भी देना पड़ता है, गोबर की घोल बना के देना पड़ता है और ये तैयार हो जाता है, बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। आपको दो महीने में ये आपको जो कंपोस्ट है ये तैयार हो जाता है। इसमें देखिए प्रचुर मात्रा में अर्थवर्म दिख रहा होगा आपको। ये ये मैं घर पे तैयार करता हूँ। इसकी ये कैसे बनाना है ये मैंने दो वीडियो बना के रखा है, एक कंपोस्ट बनाने के लिए और एक वर्मी कंपोस्ट बनाने के लिए। वर्मी कंपोस्ट बनाने की जो विधि है वो पुराना वीडियो में मेरा रखा है, आप उसको देख सकते हैं। देखिए ऊपर के ये जो है परत दिख रहा है, ये लिक्विड गोबर है, वो देना पड़ता है। तीन चार दिन पुराना वाला उसको पानी के साथ घोल के देंगे तो उसकी जो ग्रोथ है अर्थवर्म की वो बहुत तेजी से होता है और बहुत जल्दी कंपोस्ट तैयार कर होता है। ये देखिए मैंने यहाँ पे कुछ किचन वेस्ट डाल के रखा है, इस इसको भी यूज़ करता है अर्थवर्म और उससे बहुत जल्दी कंपोस्ट तैयार होता है। तो मैं कुछ किचन वेस्ट जो है वो भी डाल देता हूँ और साथ में जो गोबर है उसकी घोल बना के इसमें डाल देता हूँ। तो जो हमारे कंपोस्ट बनने की प्रक्रिया है बहुत तेज हो जाता है और जल्दी बनता है और उसकी पोषण मिलता रहता है अर्थवर्म को, और जितना उनको पोषण मिलता है उतना ही जल्दी ये अर्थवर्म हमारा जो है ये कार्य करता है, हमें कंपोस्ट देता है। तो वीडियो को भी आप देख सकते हैं जाके। इस तरह से आप आपके पास कोई कंटेनर वगैरह हो तो भी उसमें आप कंपोस्ट तैयार कर सकते हैं। इसमें किचन वेस्ट कंपोस्ट और लीफ कम जो पत्तियाँ मिल जाता है उसके माध्यम से और गोबर के माध्यम से इसमें भी आप कंपोस्ट तैयार कर सकते हैं। देखिए, इसमें मैंने मिला के एक वीडियो बनाया है कंपोस्ट के, लिप मोल्ड कंपोस्ट कैसे तैयार करते हैं। उसमें, इसमें आप छाछ मिलाइए, थोड़ा सा गुड़ मिला दीजिए और आप उसमें बेसन ज़रूर मिलाइएगा। बेसन में प्रोटीन प्रचुर मात्रा में होता है, जो इसमें जो बैक्टीरिया बनती है वो उस प्रोटीन को खाता है, जितना खाता जाता है उतना ही बैक्टीरिया और बनता है। और ये जो कंपोस्ट है ये दो महीने में ये भी तैयार हो जाता है। जहाँ आप गोबर की खाद एक साल दो साल पुराना यूज़ करते हैं, वहाँ आप दो महीने में कंपोस्ट बना के आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अभी एक और ऑर्गेनिक डाई कंपोजर डी कंपोजर भी मिलने लगा है बाज़ार में, उसके भी यूज़ कर सकते हैं। वो शीशी में आती है, बीस रुपए की शीशी, उसको भी आप पानी में घोल के इसमें डाल देते हैं तो इसमें जल्दी, बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। तो इस तरह से आप अपने घर पे तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने गोबर रखा है, इसकी इससे तैयार करता हूँ सारे कंपोस्ट। तो चलिए आगे की प्रक्रिया समझते हैं हम कि हम वेल्डन कैसे तैयार कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ कंपोस्ट ले, वर्मी कंपोस्ट ले लिया है और उसके साथ ये मैं लूँगा आधा, इसके 25 परसेंट ज़रूर लूँगा। जब जितना भी आप मिट्टी यूज़ करते हैं उसके 50 परसेंट आप कंपोस्ट ज़रूर यूज़ कीजिए। काउडंग मैन्योर हो या वर्मी कंपोस्ट हो या कंपोस्ट जो आप लेते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। लीक कंपोस्ट भी तैयार कर सकते हैं, किचन वेस्ट का भी कंपोस्ट तैयार कर सकते हैं, वो भी ले सकते हैं आप इसमें। यहाँ मैंने लिया है सेंड, सेंड की मात्रा दस परसेंट लूँगा, इससे ज़्यादा नहीं लूँगा। ये पानी को होल्ड भी करता है और बेल्ड्रन हमारे पॉट को बनाता है, जो ग्रो बैग है उसमें पानी नहीं रुकता है और पानी नहीं रुकने से हमारे जो फसल है, जो हमारे वेजिटेबल हो या फ्लावर प्लांट हो, वो सड़ता गलता नहीं, उसकी जड़ें खराब नहीं होती। यहाँ मैंने लिया थोड़ा सा राइसस। राइसस का आप जब भी ले तो देखिए राइसस का दो तरह से मिलता है। एक तो जो धान से सीधा निकाला जाता है वो होता है, और दूसरा होता है धान को उबाल के फिर उसके जो भूंजा चावल जिसको कहते हैं, उबालने के बाद उसको सूखा धान की भूसी आपको मिलता है, राइसस को मिलता है, वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है ये सादे की अपेक्षा। तो मैंने इसको बहुत ही कम मात्रा में यूज़ करूँगा, पाँच परसेंट यूज़ करूँगा। ये जल्दी डाइल्यूट नहीं होता है, ये जल्दी कंपोस्ट नहीं बनता है, डिकम्पोस्ट नहीं होता है, बहुत टाइम लगता है। इसको हल्का सा करेंगे तो इसमें भी पौधे को बहुत सारे पोषक तत्व मिल जाता है, साथ में ये भी वेल ड्रेन होता है। तो चलिए हम उसकी तैयारी कर लेते हैं मिट्टी की, उसके बाद कौन कौन सा फर्टिलाइज़र देना है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ये सारे पौधे जो है मैं एक साइड कर लेता हूँ, फिर फर्टिलाइज़र और उसकी तैयारी के बारे में आपसे शेयर करूँगा। चलिए दोस्तों, ये हमने मिट्टी ले लिया है जो हमने तीन दिन सूखा लिया था। सूखा के इस तरह से भुरभुरा मिट्टी ले ली है। देखिए इस तरह से मिट्टी होना चाहिए, दानेदार।
इस तरह से, इस तरह से मिट्टी होना चाहिए। आपकी मिट्टी में बहुत बड़े बड़े इस तरह से ढील नहीं होना चाहिए। जितना ही मिट्टी दानेदार होगा, मिट्टी अच्छा होगा, उतना ही आपका जो फसल है, चाहे वो फ्लावर प्लांट हो या वेजिटेबल प्लांट हो, वो बहुत अच्छा ग्रो करता है। देखिए कई बार मिट्टी में पत्थर वगैरह आ जाता है, कांच के टुकड़े वगैरह आ जाती है, तो उसको ध्यान रखिएगा, उसको हटा दीजिएगा, वो हमारे पौधे के लिए नुकसान करता है। तो मिट्टी में हम क्या क्या मिलाएंगे वो सारे चीज़ एक एक करके मिला देते हैं। कोकोपीट मिला रहे हैं, थोड़ा सा कोकोपीट मिला देंगे, थोड़ा सा राइस हस्क मिला देंगे, इसमें हम मिला देंगे थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट। वर्मी कंपोस्ट के साथ मिलाएंगे थोड़ा सा हम सैंड, 10% से लेके आप 20% तक ये मिला सकते हैं। हमने तीन चीज़ें मिला दिया है। उसमें इस मिट्टी में हम नीम खली पाउडर, नीम खली पाउडर नहीं है, थोड़ा सा ये दानेदार है। आप जब भी मिलाए तो थोड़ा सा दानेदार लीजिएगा, बारीक मत लीजिएगा। इस तरह से दानेदार दाने वाले जो है वो लीजिएगा, ये ज़्यादा फ़ायदा करता है। और इसको आप सूंघ के देख सकते हैं, इसमें नीम की जो खुशबू है वो आती है। कई बार हम लाते हैं, पाउडर ले आते हैं और उसमें नीम की खुशबू वगैरह नहीं रहती है, तो उतना इफेक्टिव नहीं होता है। और लकड़ी के बुरादा वगैरह ये सब पत्ती वगैरह ये सब मिला के, डंठल वगैरह मिला के वो पीस देते हैं। तो जब भी आप लाए नीम खली तो उसको थोड़ा सा सूंघ के देखिएगा कि वो नीम का वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है, उसमें खुशबू आ रही कि नहीं आ रही। तो नीम खली भी ये एनपीके का काम करता है, प्लस फंगिसाइड, इंसेक्टिसाइड, ये फंगिसाइड का काम करता है। नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा रहता है। और इसमें फंगिसाइड हम कोई केमिकल फंगिसाइड यूज़ नहीं कर रहे, इसमें हम थोड़ा सा ट्राइकोडर्मा ज़रूर मिला देंगे। ये देखिए मेरे पास ट्राइकोडर्मा है, ये जैविक कवक है, ये मल्टीप्लाई करता है इसमें मिट्टी में, और ये अपना ही कवक तैयार करता है जो सारे पौधे के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। और इसमें जो पहले से मौजूद जो बैक्टीरिया फंगस वगैरह रहता है उसको ये नष्ट कर देता है, नष्ट करके अपना फंगस तैयार करता है। और ये जब जब पानी आप डालेंगे तो ये जो है ये आप 10 ग्राम यूज़ कर सकते हैं, तो ये मल्टीप्लाई होके अपना अच्छा गुड फंगस तैयार करता है। ये देखिए मेरे पास नीम की पत्ती है सूखा वाला, ये मैं लिप के साथ मिला दूंगा। आपके पास अगर उपलब्ध होता है, रखा होता है कभी, तो ये पत्तियाँ भी आप इसमें मिट्टी में मिला सकते हैं। ये भी एक्टिव एंटी फंगल का काम करेगा। इसमें मिला रहा हूँ मैं थोड़ा सा बोन मिल, थोड़ा सा सीवीड एक्सट्रैक्ट मिला रहा हूँ। ये, ये क्या होगा, ये दानेदार होगा और दानेदार जो है ये बहुत दिनों तक चलता है। ये ये धीरे धीरे इस डाइल्यूट होता है, जैसे जैसे डाइल्यूट होता जाएगा वैसे वैसे आपकी मिट्टी को पोषक पोषण मिलता रहेगा। खनिज पदार्थ पाया जाता है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि सीड वीड में क्या क्या मिलता है। इसमें भी बहुत मात्रा में फास्फोरस, कैल्शियम, पोटेशियम की मात्रा मिलती है और पौधे को तत्काल खनिज प्राप्त होता है, पोषक तत्व मिलता है इससे काफ़ी मात्रा में। तो आप बोन मिल भी यूज़ कर सकते हैं। फुल्विक एसिड, ह्यूमिक एसिड यूज़ करूँगा। ये जो आपके जड़ है, ये जड़ को ग्रोथ में बहुत मदद करता है। ये रूट हार्मोन्स के नाम से भी इसको जाना जाता है। उसको ताकत देता है पौधे के जड़ को, पौधे के जड़ को ताकत मिलता है। ये भी पाँच ग्राम से दस ग्राम आप इसको ज़रूर मिलाइएगा। जब पहले पौधे को रिपोर्ट करते हैं तो उसमें ह्यूमिक एसिड, फुल्विक एसिड बिल्कुल मिलाइएगा। और ये हमेशा काले कलर में आती है, ये बात ध्यान रखिएगा। Humic acid, fulvic acid black colour में आती है। और इसको आप लगा, उसमें यूज़ करेंगे मिट्टी में तो पौधे की जड़ मजबूत होगी, उसमें फंगस नहीं लगता है। और जड़ मजबूत होता है तो उसकी तने और पत्तियाँ अच्छा ग्रोथ अच्छा होता है और जिससे उसमें जो भी फल फ्लावर लगता है वो बहुत इसमें अच्छा कारगर काम करता है। कुछ चीज़ें मैं बाद में जो सेकेंडरी में आपको देना है, एक महीने के बाद देना है, वो भी मैं आपको साथ शेयर करूँगा। इसमें हम मिला लेंगे थोड़ा सा राख रखा है, वुडन ऐश रखा है। कहते हैं कि वुडन ऐश थोड़ा सा पुराना यूज़ करना चाहिए, तीन महीने रखने के बाद उसको यूज़ करना चाहिए, उसमें झाग बहुत ज़्यादा रहता है। तो तीन महीने रुक के आप इसके राख का यूज़ कीजिएगा। तो ये हम इसमें 20 से 30 ग्राम राख मिला देंगे। फंगिसाइड का भी काम करेगा, प्लस इसमें कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम बहुत सारे खनिज तत्व जो है, पोषक तत्व जो है ये पौधे को देता है। जड़ जो है ये गलना नहीं चाहिए, हमारे पौधे में निमोटोड वगैरह नहीं लगना चाहिए, उसके लिए ये राख बहुत अच्छा काम करता है। तो ये हमारी मिट्टी तैयार हो गई है, हम उसको ग्रो बैग में भर लेते हैं। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र यूज़ करने, सारे चीज़ बताने में थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाता है, तो आपको अगर को देखने में अब परेशानी होती है तो आप स्किप करके आगे देख सकते हैं इसमें कैसे क्या तैयार करते हैं। तो ये जो हमने मिट्टी तैयार किया है, सॉइल मिक्सर तैयार किया है, ये सारे वेजिटेबल के लिए बहुत ही उत्तम है। आप इस तरह से तैयार कीजिए और अपने पौधे को दे, देके देखिए, इसमें ग्रोथ बहुत अच्छा होता है। देखिए ये मैंने कुछ दिन पहले ही रिपोर्ट किया था, ये ये इससे पहले वाले वीडियो में ये देखिए ये कितना बड़ा हो गया, अभी देखते देखते ही बड़ा हो गया है। एक पुराने पेड़ वो वहाँ दिख रहा होगा, उसको मैंने तीन महीने पहले किया था, वो ऊपर तक के चला गया है। इस तरह से बहुत सारे पौधे हैं। यहाँ पे भी ये गिलकी वगैरह है, वो जो लग रहा है ये गिलकी, ये भी अभी ये यूज़ किया और इस तरह से वेल्डन मिट्टी तैयार किया है जो खनिज पदार्थों से भरपूर है, पोषक तत्वों से भरपूर है। तो ये हमारे बहुत ही अच्छा फ़ायदा किया है। तो इस तरह से मिट्टी बना लिया है, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा। इसकी 50 परसेंट जो ग्रो बैग है उसकी 50 परसेंट से ज़्यादा ही आप इसको फिलअप कर दीजिए, ये धीरे धीरे डाइल्यूट होता रहेगा। और डाइल्यूट होने के बाद ये इसमें कुछ लकड़ी वगैरह अगर मिल, मिलता है तो उसको हटा दीजिए, वो डाइल्यूट नहीं होता है। और ये धीरे धीरे डाइल्यूट होता जाएगा और जैसे जैसे डाइल्यूट होता जाएगा, देखिए एक चीज़ और शेयर करना चाहूँगा, ये एक फली है, ये शायद बबूल के फली है कि गुलमोहर की फली है, इसमें नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा रहती है। तो आप ये फली अगर आपको मिल जाए तो वो ज़रूर डालिएगा, तो उसमें पौधे को नाइट्रोजन बहुत अच्छा मिलता है। साठ परसेंट इसकी इससे में फुलअप कर देंगे, वो धीरे धीरे ये डाइल्यूट होता जाएगा।
और ये धीरे धीरे दब तब दी जाएगा ये। और जैसे जैसे डाइल्यूट होगा वैसे वैसे ही पोषक तत्व आपके पौधे को मिलता जाएगा। ये दो तीन महीने लगेगा ये डाइल्यूट होने में, तब तक आपके पौधे अच्छे फल देने लायक हो जाएगा और उस समय उसको पोषक तत्व भी मिलेगा और उसकी ग्रोथ जो है पौधे की बहुत अच्छी होगी। तो आप इस तरह से जितना आपको उपलब्ध हो, ये बाद में जाके लीफ कंपोस्ट बन जाएगा। जितना आपको लिफ्ट मिल जाए उतना ही आप यूज़ करेंगे पौधे के लिए तो बहुत ही अच्छा होगा। आप इसको वेजिटेबल में, फ्रूट प्लांट में, आपके कोई बड़ा पॉट हो फ्लावर का, उसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा काम करता है ये लीफ। जितना आप लीफ भरेंगे उतना ही अच्छा है। लीफ कंपोस्ट, चाहे वो किचन वेस्ट कंपोस्ट हो, लीफ कंपोस्ट हो, वर्मी कंपोस्ट हो, बहुत अच्छा काम करता है। अब मैं इसको भर लेता हूँ। भरने के बाद हमने इसमें थोड़ा सा मात्रा में जो हमारे पास पत्तियाँ थी नीम की, उसको भी हम डाल रहे हैं इसमें। ये मिट्टी के साथ मिल जाएगी, फंगस, एंटी फंगस, एंटीबैक्टीरियल का काम करेगा। तो आपके पास भी मिल जाता है तो आप भी रखते जाइएगा, कहीं भी मिलता है। गार्डन वार्डन में नीम की मिल जाता है, कई बार छटाई वगैरह करते हैं तो उसमें से आप नीम की पत्ते ला के रख सकते हैं। और जब भी आप मिट्टी डालें इसमें, मिट्टी डालने के बाद इसको थोड़ा सा दबा दीजिएगा, इसमें नीचे एयर बकेट रहता है हमेशा, और जब पौधे की जड़ें वहाँ जाती है तो वो ग्रोथ नहीं कर पाता है। तो जब भी आप मिट्टी डालें तो थोड़ा सा इसको दबाते ज़रूर रहिएगा, तो उसमें एयर बकेट नहीं बनेगा। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और इसमें जो फिलिंग होती है बहुत अच्छी होती है, ग्रो बैग की साइज़ भी अच्छा दिखता है, अच्छा वो भर जाता है। तो इस तरह से आप ग्रो बैग भरिए और इस मिट्टी में आप अपना पौधा लगाइए, बहुत ही अच्छा आपके पौधे का ग्रोथ होगी। उसमें फ्लावर फ्रूटिंग ये बहुत अच्छा होगा इसमें। तो आप भी अपने घर पे इस तरह से ग्रो बैग भरेंगे तो आपके जो पौधे हैं उसकी विकास बहुत अच्छा होगा। ये हमने बैग फुलअप कर दिया है और चूँकि हमने नीचे ट्री लीफ डाल दिया है तो वो डिकम्पोज होता जाएगा तो थोड़ा सा ये और दब जाएगा, इसलिए हमने ज़्यादा छोड़ के ऊपर से ज़्यादा खाली नहीं छोड़ा। अब मैं ये जो पौधे हैं इसमें दो दो लगा दूंगा, इसमें दो पौधे लगा दूंगा। ये जुकीनी का है और फिर ऐसे इस तरह से मैं दूसरे भी पौधे लगा दूंगा, तो वो आप भी इस तरह से लगाइए। जब भी आप किसी पॉली बैग से पौधे को निकालते हैं ना, तो इसको अच्छे तरह से हल्के से दबा लीजिएगा कि चारों ओर से दबा देंगे तो इसकी जो रूट है इसके साथ चिपकता नहीं है, वो रूट डैमेज नहीं होता है और आसानी से निकल जाता है। इसको दबा दीजिएगा, नीचे से भी थोड़ा सा लूज हो जाएगा तो ये आसानी से निकल जाता है और इसकी रूट डैमेज नहीं होता। तो पॉली बैग को ज़रूर दबाइएगा, जिस भी बैग में आता है उसको दबा के निकालिएगा। दो प्लांट लगा दिए इसमें और इसको आप भरपूर वाटरिंग कर दीजिए, नीचे तक निकल जाए इतना पानी डाल दीजिए। उसके बाद आप तीन दिन के बाद पानी डालेंगे और इसको किसी भी सेमी शेड एरिया में रखेंगे चार पाँच दिन के लिए। और जब ये अच्छे से सेट हो जाएगा उसके बाद आप प्रॉपर सनलाइट में इसको रख सकते हैं। और इसको चार पाँच घंटे कोई भी पौधे हो, कम से कम पाँच घंटे अभी गर्मी में चार पाँच घंटे उसको मिलना चाहिए, धूप मिलना चाहिए, तो उसमें ग्रोथ अच्छा होता है। और साथ में आप लोग ग्रीन नेट का यूज़ ज़रूर कीजिएगा। गर्मी में ग्रीन नेट बहुत ज़रूरी है, ये अपने पौधे को झुलसा देता है। और साथ में जो भी कोई भी स्प्रे है, जो बीच बीच में कोई भी इंसेक्टिसाइड से आप स्प्रे करते रहिएगा। दस दिन पंद्रह दिन के बाद आप स्प्रे ज़रूर बिल्कुल करिएगा, नहीं तो इसमें बहुत मकड़ियाँ जो है बहुत नुकसान करता है। तो ये था आज का वीडियो। धन्यवाद आप सभी को यहाँ तक बने रहने के लिए।